हेलो गाइस, मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh के द्वारा अभी अभी एक ऐसा बड़ा खुलासा किया गया है जो कि बहुत ही ज़्यादा हैरान कर देने वाला है। यही नहीं, उन्होंने जो है मंत्री का नाम भी लिया है और सीधे-सीधे बोला है कि इस केस में भी जो है इनका हाथ था। जैसा कि सुशांत सिंह राजपूत के जो फैंस हैं वो सारे के सारे काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि आप नहीं तो कभी ना कभी जो है parambir singh जो है सुशांत सिंह राजपूत केस को भी खोलेंगे, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत केस में भी कई मंत्री का नाम सामने आया था। सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान दोनों केस में जो है किसी एक मंत्री का नाम सामने आ रहा था, लेकिन आज तक उसको ओपन नहीं किया गया। लेकिन पब्लिक को ये आशा थी कि शायद parambir singh इसको खोलेंगे, लेकिन अभी तक parambir singh ने इसको तो नहीं खोला। लेकिन आज जो है उन्होंने एक सुसाइड केस को फिर से पब्लिक के सामने ओपन किया है और उसमें जो जिस मंत्री का नाम लिया है उसका नाम है anil deshmukh। उन्होंने सीधे-सीधे मोहन द-, द-, देलकर, मोहन देलकर जो एक सुसाइड केस था, जैसा आपने कुछ दिन पहले एक न्यूज़ सुनी होगी जिसमें बताया गया था कि दादर नागर के एमपी मोहन देलकर, मोहन देलकर ने जो है सुसाइड कर लिया था और उस सुसाइड केस में ये जो है parambir singh ने सीधे-सीधे ये आ, जो आरोप लगाते हुए बोला कि वो जो सुसाइड केस था उसमें भी मैंने जो है गृह मंत्री को बताया था कि ये केस जो है दादर नागर के ही, अ, एरिया में जो पुलिस, अ, पुलिस स्टेशन है वहाँ पे दर्ज होना चाहिए, लेकिन anil deshmukh ने उस केस को वहाँ पे दर्ज नहीं होने दिया और जो है मुंबई पुलिस के अंडर में उसको दे दिया। और वहाँ पर parambir singh ने ये भी बोला है कि वो जो दादर नागर में वो केस हुआ था, जो सुसाइड केस हुआ था, उसमें दादर नागर के ही कुछ लोग जो है उस केस में इन्वॉल्व थे, लेकिन anil deshmukh को मैंने ये चीज़ बताई थी, उसके बावजूद भी anil deshmukh ने जो है उस केस को जो है मुंबई पुलिस के अंडर में दिया, ना कि दादर नागर का जो एरिया था उस पुलिस स्टेशन के अंडर में एफआईआर नहीं करने दिया। तो इस पर भी उनकी तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि कहीं ना कहीं क्या anil deshmukh का भी इसमें इन्वॉल्वमेंट है कि जानबूझ के anil deshmukh ने जो है इस केस को मुंबई पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाया। तो सबसे बड़ी बात जो अभी आरोप लगाया जा रहा है इसमें anil deshmukh के ऊपर सीधे-सीधे नाम लिया जा रहा है parambir singh के द्वारा, लेकिन जो नाम लिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के नेताओं के का ही नाम लिया जा रहा है। अभी तक parambir singh ने जितने भी लोगों के ऊपर आरोप लगाए हैं वो सारे के सारे एनसीपी के नेता हैं, ना कि शिवसेना के। मतलब शिवसेना के जितने भी नेता हैं उनके खिलाफ parambir singh के द्वारा कुछ भी नहीं बोला जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के जो नेता हैं उनके खिलाफ बोला जा रहा है। तो क्या ये पहले से ही प्री प्लानिंग की गई है, जानबूझ के किसी एक पार्टी को फंसाने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि जहां बात की जाए ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एनसीपी के नेता ही सारे सारे के सारे मंत्री जो है हर एक केस में इन्वॉल्व थे। इसमें शिवसेना के भी कई नेता और मंत्री का नाम सामने आ रहा था, जैसा कि पब्लिक के सामने आ रहा था, लेकिन उनका जो न-, नाम जो है पब्लिक के सामने नहीं आया, लेकिन उनके बारे में भी बोला जा रहा था कि वो शिवसेना के भी कुछ लोग उसमें इन्वॉल्व हैं।
तो वो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा। लेकिन अभी जो सिर्फ और सिर्फ आरोप लग रहे हैं parambir singh के द्वारा वो है anil deshmukh के ऊपर कि इनका इन्वॉल्वमेंट जो है ये मोहन डेलकर केस में भी कुछ ना कुछ है। अब वो आने वाले टाइम पे पता चलेगा कि क्या इन्वॉल्वमेंट है और कैसे ये जो है मोहन डेलकर जो एमपी थे दादरा नगर के, उन्होंने कैसे सुसाइड किया और इनका कैसे उनके साथ में कनेक्शन है। गाइस आपका क्या ओपिनियन है इसमें, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।